नमस्कार किसान साथियों, Behror Integrated Farming चैनल से मैं धर्मवीर यादव। ये हमने पक्के मकान में इस बार 20 क्विंटल भूसे का जो कंपोस्ट बना हुआ है ये डाल दिया है। इसमें कंप्लीट स्पॉनिंग वगैरह हो गई है। आप ये देखिए, इसमें मिक्स कर दिया है स्पॉन और ऊपर इसमें हल्का हल्का स्पॉन जो है इसमें छिड़क दिया है। इस तरह से हर बेड में mushroom मशरुम का जो स्पॉन आता है वो मिक्स करके और थोड़ा थोड़ा ऊपर डाल दिया जाता है, जिससे कि अपर लेयर जो है वो अच्छी तरह से स्ट्रॉन्ग हो जाए, माइसीलियम अच्छे से उसमें फैल जाए। अब इसके ऊपर हम अखबार डाल देंगे और अखबार के ऊपर पानी का स्प्रे करेंगे। उसमें हल्का सा बाविस्टीन वगैरह मिक्स कर लेंगे ताकि कोई अखबार में फंगल इन्फेक्शन वगैरह हो तो वो हट जाए। ये 20 क्विंटल भूसे से शॉर्ट मेथड से बना हुआ कंपोस्ट है और ये थोड़ा सा कंपोस्ट बच गया, जिसको ये जगह नहीं होने की वजह से इसमें कुछ स्पोन बचा हुआ है और इस भूसे में डाल के कुछ थैलियाँ इसकी भर देंगे। इधर आप देखेंगे तो जैसे अखबार वगैरह हमने डालना स्टार्ट कर दिया है, ये इस तरह से अखबार डाल दिए गए हैं। अभी टेम्परेचर ज़्यादा है, 30 डिग्री के आसपास टेम्परेचर है, तो कच्ची झोंपड़ी में टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो पा पाएगा। इस वजह से हमने शुरुआत में पक्के इसी में डाला है। ये देखिए, इसमें ह्यूमिडिटी वगैरह मेंटेन करने के लिए इस तरह से बोरियां दीवारों पे चारों तरफ हर जगह बोरियां लगा दी गई हैं ताकि इन पे स्प्रे करके ह्यूमिडिटी को मेंटेन किया जा सके और टेम्परेचर को मेंटेन किया जा सके। ये देखिए, इस तरह से आप पक्के मकान में भी अगर बोरियां वगैरह यूज करके और ह्यूमिडिटी वगैरह मेंटेन कर सकते हैं तो पक्के मकान में भी इस तरह से किया जा सकता है। जो पन्नी बिछाएं उसको अच्छी तरह से इस तरह से स्टेपल वगैरह कर दें ताकि फटे नहीं। प्रॉपर वे में अगर स्टेपल की हुई हो तो फटती नहीं है। हमने इसमें बेड में भी काफ़ी स्पेस दिया हुआ है, एक बेड से दूसरे बेड में, ताकि पानी का स्प्रे वगैरह जो वाटरिंग करेंगे तो उस टाइम कोई प्रॉब्लम ना आए। हाँ, इससे थोड़ा सा ये ड्रॉबैक है इसका कि जो ऊपर वाला बेड है वो काफ़ी हाइट पे चला जाता है, लेकिन उसके लिए हमारे पास स्टूल वगैरह के अरेंजमेंट है, उससे आराम से सारा मैनेज हो जाता है। इस तरह से आप बांस से बेड बना के और इसमें कंपोस्ट डाल सक सकते हैं। ये 20 क्विंटल भूसे से बना हुआ है, यानी कि 50 क्विंटल कम कंपोस्ट है, जिसमें कि हमने 40 केजी स्पॉन मिक्स किया है। स्पॉन बढ़िया क्वालिटी का है, एक एक दाना अलग है। स्पॉन का आपको ध्यान रखना है कि पुराना स्पॉन ना हो। अगर आपने टाइमली मंगाया है तो ठीक है, अगर रखा हुआ स्पॉन है तो फिर उसमें प्रॉब्लम हो सकती है टेम्परेचर की वजह से। मैंने लास्ट वीडियो डाला था कि उसमें आप फ्रिज वगैरह में आप उसको रख सकते हैं ताकि स्पॉन का टेम्परेचर मेंटेन रहे। कंपोस्ट काफ़ी अच्छा बना हुआ है। बाकी आगे देखते हैं इसमें प्रोडक्शन कैसा आता है, वो भी आपको दिखाएंगे। स्पॉनिंग जब भी करें थोड़ी आप अपने हाथों वगैरह को साफ़ सफाई रख के और फिर करें। बर्तन जिसमें डालते हैं वो भी साफ़ होना चाहिए, मतलब एक तरह से सैनिटाइज होना चाहिए। इस तरह से ये तीन रूम बने हुए हैं। इन तीन रूम में ये सारा डाला हुआ है। आप देखते होंगे कि बहुत से लोग कहते हैं दस बाई दस में लाखों रुपए कमाओ, ऐसा नहीं होता है। अभी आपके सामने प्रोडक्शन दिखाएंगे कि तीन रूम लगभग तेरह बाई तेरह के आसपास का बेड इनमें बने हुए हैं और चार बेड बने हुए हैं। इनमें क्या प्रोडक्शन आएगा वो आपके सामने होगा। कॉस्टिंग वगैरह सब काट के आपको बताएंगे कि इसमें क्या मार्जिन आता है और कितनी कॉस्टिंग थी और कितनी मेहनत लगी, ये सब चीज़ भी काउंट करनी होती है। इस तरह से प्रॉपर वे में आप बना के और पक्के मकान में कर सकते हैं। अभी ये मकान हमारा बना हुआ था, इसकी अभी लिपाई वगैरह नहीं हुई है, तो इस वजह से लिपाई अभी करने का थोड़ा डिले हो रहा था, क्योंकि ऊपर का फ्लोर बनाएंगे तो इस वजह से एक साथ ही करना था। तो उसमें हमने इस साल पक्के मकान में भी डाल दिया है। तो कच्चे झोपड़ी और पक्के मकान का डिफरेंस क्या रहता है वो भी आपको इस बार दिखा पाएंगे। इसी तरह वीडियो से जुड़े रहिए, चैनल से जुड़े रहिए। वीडियोज़ मैं डालता रहता हूँ रेगुलरली, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें किसानों के साथ। धन्यवाद।